यह लेबनन्स सीरिया का बॉर्डर है और सामने इजरायल के टावर है टावर पर छोटे रैडार भी लगे हैं, कम्निकेशन सिस्टम भी लगे हैं और सर्विलांस कैमरे भी लगे हैं तभी जाड़ियों में से निकलती है एक स्नाइपर की राइफल और फिर देखिए क्या होता है पहले राडार पर गोली फायर होती है फिर कम्निकेशन सिस्टम थोड़ा जाता है फिर सर्विलांस कैमरे पर गोली पड़ती है ये सब कुछ इस्रेल लेपनन बॉर्डर पर हो रहा है इस्रेल डिफन्स का पूरा निगरानी स्ट्रक्चर हेजबुल्ला ने उखाड़ना शुरू कर दिया है लेकिन इसके बाद जो होता है वो नेतन याहू को डरा देगा ये हनीता बॉर्डर पॉइंट है यहां एक मिसाइल निकलती है और सीधे बॉर्डर पर खड़े इस्रेल के मरकावा टैंक को फोड़ देती है एक पर देखिए हमला कैसे होता है दूआ छटता है तो इस्रेल के बाद की टैंक भागने लगते हैं दूसरा वीडियो दोहेरा बॉर्डर पॉइंट से आया है यहां भी इस्रेल का मरकावा टैंक घूम रहा था और फिर होता है एक बड़ा हमला हेजबुल्ला एंटी टैंक मिसाइल फायर करता है मिसाइल टैंक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ती है और इस्रेल के मरकावा में बहुत बड़ा धमाका होता है लेबनन बॉर्डर पर इस्रेल के टैंक पर हमलों का वीडियो बहुत डराने वाला है इस्रेली टैंक के ऐसी तबाह होने की तस्वीरें जब इरान पहुँची तो वहां की विदेश मंत्रे ने बहुत खतरनाक बयान दे दिया हुसैन अमिर अब्दुल्ला हिया ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इस्रेल पर बड़ा हमला हो सकता है हिजबॉल्ला की तरफ इशारा करते हुए इरान ने कहा है कि अगर इरान और लेबनन ने इस्रेल को जबाब नहीं दिया तो इस्रेल की सेनत तहरान और बेरूत पर गल हमला करदेगी सुरत तदावूम जनायात जन्गी रजीम कुछ इसराईल अले हिसाकनान गेर नजामी गजज़े हर इहतमाली मुतसवर हस इसमें कोई शक नहीं कि इसराईल की फौट जिस तरह से गाज़ा को हजारों टन बम मार कर समतल कर रही है इसने इरान को बहुत ज्यादा बेचैन कर दिया है इरान ने पूरे पश्यमेशय का एक एक इंच नापकर इसराईल की ताकत का पूरा अंधासा लगा लिया है इसराईल और लिबनान बॉडर पे बहुत कुछ हैसा हो रहा है जो युद्ध को गाजा बॉडर से निकाल कर इसराईल और लिबनान के बॉडर तक ले जाए और हिजबुल्ला से एक नया फ्रंट खोल दे गाजा में पहले से ही खूब बंबारी और गोली बारी की जा रही है लेकिन हिजबुल्ला के आने से एक नया फ्रंट खूल जाएगा और दो फ्रंटों पे इसराइल पूरी लड़ाई लड़ेगा इस्रेयल पर हमले का खत्रा इसलिए बढ़ गया है क्योंकि एरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाः अली खामनेई ने अमेरिका तक को जेतावनी जारी कर दी है अली खामनेई ने कहा है कि अगर घाजा में इस्रेयल के जुल्म खत्म नहीं होए तो दुनिया की कोई ताकत मुसल्मानों को रोक नहीं पाएगी हमास के हमले के बाद इरान ने इस वक्त अपने मिलीशिया गोटों और मित्र देशों को एक्टिव कर दिया है सुदी अरब, जॉर्डन और मिस्र से भी इस्रेयल को करवे शब्द ही मिले है इस वक्त हिजबुल्ला भी एक्टिव है, इस वक्त सीरिया भी एक्टिव है इस वक्त इराक में ISIS का खात्मा करने वाली फोर्स हश्द अल शाबी भी तयार है इस वक्त इमन भी एक्टिव है सितंबर महीने में ही यमन ने अपनी मिलेटरी परेड निकाली थी और इस परेड में ऐसी ऐसी मिसाइल और ड्रोन दिखाए जो इस इलाके में अमेरिका और उसके दोस्तों को परिशान कर सकते है यमन वो देश है जिसने पिछले आठ वर्षों तक साओधी अरब और उसके 15 साथ की देशों से यो धलड़ा जिस युद में उसके खिलाफ अमेरिका भी रहा बिटन भी रहा और इस्रैल ने भी यमन के खिलाफ मदद की अब वही यमन अमेरिका और इस्रैल दोनों को ललकार रहा है युद की ऐसी ललकार ऐसा गुसा आप इस इलाके को पश्यम एशिया कहकर बुलाईए इसे खाड़ी कहिए या फिर मेडलीस नाम कितने भी हो लेकिन इस वक्ती ओक्रेन के बाद दोनिया का सबसे ख़दरनाक इलाका कोई है तो वो यही जमीन है पिछले चार दशकों से ये इलाका युद्ध देख रहा है यमन के इस मिसाइल का नाम है तूफान जो एक हजार किलोमेटर की रेंज दक्मार कर सकती है इस मिसाइल से यमन ने सौधी अरब को कई बार डराया है इसरेल को भी लगता है कि यमन को ऐसे और हत्यार मिल सकते हैं और फिर वो उसके लिए खत्रा बन जाएंगे इरान भी यही डर फैलाना चाहता है जाहिर है कि इसरेल के लिए ये ये नया फ्रंट साबित हो रहा है अब गाजा के धमाकोने हिजबला के साथ एरान को युद में कोदने के लिए तयार कर दिया है इसलिए इसरेल और अमेरिका के खिलाफ उसका युद किसी भी वक्त शुरू हो सकता है अमरीकाई हा हमन तुर के गफटम पयाम हाई रो मीदन, बे मा हम पयाम ददन पयाम शों पयाम शों ताकीद द्दनदारी वा अदम गुस्तरश जंग मा वा अमरीकाई हा पासुख मीदेगें के मा जब दनबाल गुस्तरश जंग नीसी दिए अमा खीश्दनदारी नमीतोने यक जानब बाशे, शुमा नमीतोनीद बे हिजबला लुबनान तोसीह बकने, खीश्दनदारी बकने, बड़ बेन नतान्योवी बगोई दस्ट शुमा रो बाज मीघजारीम, हर जनायती रो मीखाई अलएग गेर नजामियान अन्जाम साथ अक्टूबर को हमास ने इस्राइल पर एक साथ पास हजार रोकेट डागे, जिसकी वज़ा से इस्राइल क्या आइरन डोम भी पूरी तरह से नाकाम हो गया, सवाल ये है कि अगर इरान इस्राइल पर हमला करता है, तो फिर क्या होगा? ऐसे हालात में अमेरिका क्या करेगा? क्योंकि इरान के आसपास अमेरिका के इतने मिलिटरी अड़ने हैं, जहां से इरान के खिलाफ हमले लॉंच किया जा सकते हैं, इसलिए कोई शक नहीं कि घाजा में युद्ध के साथ-साथ, अब इसराइल से पहले उसने अमेरिका के फ सैनिक हैं, बहरीन में अमेरिका ने 12 अड़े बनाए हैं और यहां उसके 3700 से जादा फौजी तैनात हैं, सौधी अरब में अमेरिका के 10 मिलिटरी बेस हैं, यहां 3000 अमेरिकी सैनिक तैनात हैं, ओमान में अमेरिका के 6 अड़े हैं, यहां उसके 600 सैनिक तैनात हैं, सैयोक्त अ इरान बहुत ज्यादा करीब है। इरान पर हमले लॉंच किये जाएंगे या फिर इरान इनको अपने मिसाइल अटैक से मिठी में मिला देगा। इरान पहले ही अमेरिका को अपने आसपास बरबाश्ट नहीं कर पा रहा। और अब घाजा इसरेल के बीच युद्ध ने युद्ध का एक नया बहाना दे दिया है। युद्ध झाल बहाना दे दो है कि अपने ख्लाबश नहीं है कि अपने प्लाबश व्लाबश नहीं है।